नमस्कार, आप देख रहे हैं 4 पीएम news network और मैं हूं आपके साथ प्रगति ठाकुर। दुनिया के सबसे ताकतवर देश अमेरिका की कमान किसके हाथ में होगी, इसको लेकर चल रही चुनावी जंग की तस्वीरें अब पूरी तरह से साफ हो चुकी हैं और अब ये लगभग तय भी हो चुका है कि डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर अमेरिका के राष्ट्रपति बनने जा रहे हैं। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ने अमेरिकी चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप की रिपब्लिकन पार्टी की जीत का ऐलान भी कर दिया है, जिससे तय है कि अमेरिका की कमान एक बार फिर डोनाल्ड ट्रंप के हाथों में ही होगी। हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। यही कारण है कि ट्रंप के समर्थकों में उत्साह काफी बढ़ गया है, जबकि भारतीय मूल की कमला हैरिस का अमेरिका की राष्ट्रपति बनने का सपना एक बार फिर अधूरा ही रह गया है। वैसे तो ये अमेरिका के राष्ट्रपति का चुनाव है, लेकिन दुनिया के सबसे ताकतवर देश के इस चुनाव पर पूरी दुनिया की निगाहें टिकी हुई हैं। हर कोई ये जानने के लिए उत्सुक दिख रहा है कि इस बार व्हाइट हाउस की गद्दी पर कौन राज करेगा, क्योंकि जाहिर है कि डोनाल्ड ट्रंप के हाथों में फिर से अमेरिका की कमान जाने से कई देशों के साथ अमेरिका के रिश्तों पर भी असर पड़ना तय है, क्योंकि बाइडेन के बाद अब ट्रंप और रिपब्लिकन पार्टी की सत्ता वापस आने से अमेरिका की नीतियों में फिर से बदलाव देखने को मिलेगा। इस बदलाव का असर कई देशों पर भी पड़ना तय है, क्योंकि जाहिर है कि डेमोक्रेट और रिपब्लिकन पार्टी की नीति में भी काफी अंतर है। यही कारण है कि अब जब डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर अमेरिका की कमान संभालने जा रहे हैं तो फिर से अमेरिका की नीतियों में परिवर्तन होगा और इसका असर भारत समेत कई देशों में देखने को मिलेगा, या यूं कह लें कि पूरी दुनिया की वैश्विक नीति में भी बदलाव देखने को मिलेगा। यही कारण है कि सभी देश अमेरिका के चुनाव को काफी गौर से देख रहे हैं। व्हाइट हाउस की रेस पर भारत की भी नजर गड़ी हुई थी, क्योंकि अब एक बार फिर डोनाल्ड ट्रंप के अमेरिका का नया बॉस बनने से भारत और अमेरिका के रिश्ते पर भी असर पड़ेगा। डोनाल्ड ट्रंप इससे पहले भी अमेरिका की कमान संभाल चुके हैं। उस समय उनके कई फैसले काफी सुर्खियों में भी रहे हैं। हालांकि भारत में उनके नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम के बाद से उन्हें भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अच्छे दोस्त के रूप में माना जाने लगा था। हालांकि ट्रंप और मोदी के विचार कई मामलों में एक से दिखते हैं, लेकिन यहां बात सिर्फ मोदी और ट्रंप की नहीं है, बात है दो प्रमुख देशों के बीच रिश्तों की। इसलिए जब भारत में एक बार फिर नरेंद्र मोदी के हाथों में देश की कमान है, तो व्हाइट हाउस की गद्दी पर एक बार फिर डोनाल्ड ट्रंप के बैठने से देखना यह है कि भारत और अमेरिका के रिश्तों में मजबूती आएगी और मोदी और ट्रंप की दोस्ती भारत के लिए लाभकारी साबित होगी या नहीं। ये भारत की दृष्टि से भी काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। भारत की दृष्टि से देखें तो अमेरिका के साथ भारत के संबंध व्यापार, सुरक्षा, जियोपॉलिटिक्स, सहित कई मामलों में अहम है। इसलिए अब जब डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर अमेरिका के राष्ट्रपति बन गए हैं तो भारत के लिए सबसे जरूरी ये है कि अमेरिका के नए राष्ट्रपति के हमारे साथ संबंध अच्छे हो। डोनाल्ड ट्रंप के एक बार फिर से अमेरिका के राष्ट्रपति बनने के बाद भारत और चीन के बीच जारी मतभेद में भारत को मजबूती मिल सकती है। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप जब अमेरिका के राष्ट्रपति बने थे तो उनके कार्यकाल में चीन को एक खतरे और एक प्रतिद्वंदी के रूप में देखा गया, जबकि उससे पहले अमेरिका के किसी भी राष्ट्रपति ने चीन को कभी भी अमेरिका के लिए रणनीतिक खतरा नहीं बताया था। वहीं अब भारत और चीन के बीच पिछले कुछ सालों से संबंध अधिक तनावपूर्ण बने हुए हैं, जिसे कई मौकों पर भारत सरकार भी स्वीकार कर चुकी है। साथ ही गलवान में हुई घटना भी इसका प्रमाण देती है। हालाँकि भारत की मोदी सरकार अभी भी इस बात से इनकार करती रही है कि चीन भारत की सीमा में नहीं घुस रहा है, जबकि कई सैटेलाइट तस्वीरों और मीडिया रिपोर्ट से ये जाहिर है कि अरुणाचल के रास्ते चीन भारत में घुसपैठ कर रहा है। विपक्ष भी इस बात को कई बार दोहरा चुका है और इसको लेकर देश की मोदी सरकार पर निशाना भी साधता रहा है। ऐसे में अगर ट्रंप के राष्ट्रपति बनने के बाद अमेरिका एक बार फिर चीन पर सख्त होता है तो भारत को भी इसका लाभ मिलेगा और भारत अमेरिका से अपने रिश्ते और भी मजबूत बनाने का प्रयास करेगा, क्योंकि 2020 में गलवान घाटी में हुई हिंसक झड़प के बाद लंबे वक्त तक भारत और चीन के रिश्तों में तनातनी बनी रही। लेकिन कुछ दिन पहले दोनों ही देशों ने डिसएंगेजमेंट का ऐलान किया और अब ये माना जा रहा है कि दोनों देशों के रिश्ते सामान्य हो जाएंगे। लेकिन फिर भी विशेषज्ञों का ये कहना है कि भारत को चीन से काफी सतर्क रहने की जरूरत है। जाहिर है कि चीन भरोसे के लायक नहीं है और उस पर भरोसा करने वाला नहीं है। यही कारण है कि विशेषज्ञों द्वारा भारत को अभी भी सतर्क रहने की नसीहत दी जा रही है। गौरतलब है कि भारत और चीन के बीच साल उन्नीस सौ बासठ में युद्ध भी हो चुका है। बता दें कि भारत की चीन के साथ लगभग 3488 किलोमीटर लंबी सीमा है। चीन भारत के कई इलाकों पर अपना दावा करता है और इस वजह से दोनों देशों के बीच तनाव के हालात पैदा हो जाते हैं। अब अमेरिका में ट्रंप को फिर से जीत मिलने के बाद भारत को चीन से निपटने में एक अच्छा साझेदार मिलेगा। इससे पहले ट्रंप के कार्यकाल के दौरान ही क्वाड ग्रुप का गठन किया गया था, जबकि कमला हैरिस बाइडेन के प्रशासन की नीतियों को ही आगे बढ़ाती। बाइडेन ने पिछले साल कहा था कि अमेरिका चीन के साथ अपने रिश्तों में विविधता लाना चाहता है, लेकिन अब जब अमेरिका की कमान फिर से ट्रंप को ही मिली है तो संभव है कि चीन के खिलाफ खुद को मजबूत करने में अमेरिका भारत के साथ खड़ा दिखेगा। बता दें कि इसके अलावा इमिग्रेशन भी अमेरिका और भारत के रिश्तों के बीच एक बड़ा मुद्दा रहा है। वहीं अमेरिका में भी राष्ट्रपति चुनाव के दौरान भी इमिग्रेशन एक बड़ा मुद्दा रहा था। दरअसल ये मुद्दा डोनाल्ड ट्रंप के पहली बार राष्ट्रपति बनने के बाद से ही लगातार सुनाई देता रहा है। ऐसे में अब जब एक बार फिर डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल कर ली है और उनकी जीत का दावा किया जाने लगा है, तो आने वाले वक्त में अमेरिका में अवैध रूप से होने वाले इमिग्रेशन पर लगाम लग सकती है और इमिग्रेशन का मुद्दा एक बार फिर अमेरिका में जोर पकड़ सकता है, जिसका असर दुनिया के अन्य देशों के साथ भारत में भी देखने को मिलेगा। इस मामले में भारत सरकार का कहना है कि वो भारत से अवैध रूप से अमेरिका में जाने वाले लोगों का समर्थन नहीं करता है। लेकिन यहाँ सोचने वाली बात यह है कि अगर अमेरिका में इस पर सख्ती की गई और अगर बड़ी संख्या में भारतीय अमेरिका से वापस आ गए तो ये भारत सरकार के लिए भी चुनौती बन सकता है। भारत और अमेरिका के रिश्तों के बीच टैरिफ का मुद्दा भी काफी अहम रहा है। ट्रंप भारत की ओर से अमेरिका के प्रोडक्ट्स पर हाई टैरिफ लगाए जाने के पूरी तरह खिलाफ रहे हैं। उन्होंने भारत से हार्ले डेविडसन बाइक पर टैरिफ कम करने को कहा था। अब जब एक बार फिर डोनाल्ड ट्रंप का अमेरिका का राष्ट्रपति बनना लगभग तय हो चुका है तो इसकी पूरी संभावना है कि फिर से अमेरिका की कमान संभालने के बाद प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का इस मामले में यही स्टैंड रहेगा। वहीं पिछली बाइडेन सरकार ने भी ट्रंप की सरकार के दौरान लगाए गए टैरिफ को ही जारी रखा और सेमीकंडक्टर और इलेक्ट्रिकल व्हीकल पर नए टैरिफ का ऐलान किया है। ऐसे में टैरिफ के मामले को लेकर ट्रंप के राष्ट्रपति बनने के बाद भारत और अमेरिका के रिश्तों में कुछ मतभेद देखने को मिल सकते हैं। अगर भारत ने ट्रंप के फैसलों पर आपत्ति जताई तो मानवाधिकार के मामलों को लेकर भारत और अमेरिका के बीच रिश्ते काफी सहज रहे हैं, क्योंकि अमेरिका ने ट्रंप के शासनकाल में भारत के आंतरिक मामलों में कोई खास हस्तक्षेप नहीं किया था। ऐसा नहीं देखा गया है कि ट्रंप ने कभी भी भारत में मानवाधिकार के रिकॉर्ड को लेकर कोई टिप्पणी की हो। जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 को हटाए जाने या पुलवामा आतंकी हमले के बाद ट्रंप ने राइट टू सेल्फ डिफेंस वाली बात कही थी और तब इसे भारत के पक्ष में माना गया था, जबकि जो बाइडन और कमला हैरिस की ओर से भारत में कमजोर होते लोकतंत्र को लेकर टिप्पणी की गई थी और साथ ही भारत को लोकतांत्रिक सिद्धांतों को लेकर नसीहत भी दी गई थी, जो भले भारत के नागरिकों के लिए अच्छी बात हो, लेकिन भारत की मोदी सरकार इसे बिल्कुल पसंद नहीं करती है। ऐसे में अब जब एक बार फिर ट्रंप ही अमेरिका पर राज करेंगे तो संभव है कि भारत में मोदी सरकार की नीतियों और लोकतांत्रिक मामलों को लेकर अमेरिका की ओर से कोई खास टिप्पणी नहीं की जाएगी, जिससे भारत सरकार खुद को सुकून में पाएगी, क्योंकि अमेरिका जैसे देश की ओर से लोकतांत्रिक सिद्धांतों को लेकर दी गई नसीहत भारत सरकार पर भी दबाव बनाती है। फिलहाल तो अब ये तय है कि डोनाल्ड ट्रंप ही अमेरिका के व्हाइट हाउस में बैठेंगे और एक बार फिर राष्ट्रपति की जिम्मेदारी संभालेंगे। ऐसे में बेशक भारत सरकार और प्रधानमंत्री मोदी के ट्रंप के साथ रिश्ते कैसे रहेंगे, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल ऐसा लगता है कि मोदी और ट्रंप के बीच एक बार फिर से आपसी तालमेल अच्छा देखने को मिल सकता है। हालाँकि अब देखना यह होगा कि ट्रंप के फिर से अमेरिका की सत्ता में आने से भारत को इसका कितना लाभ मिलता है या ट्रंप के फैसले आने वाले वक्त में भारत की मुश्किलें बढ़ाते हैं। अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल तो अमेरिका में सत्ता परिवर्तन हो गया है। और इसी के साथ ही रिपोर्ट आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए और देखते रहिए 4PM news network. नमस्कार।